नमस्कार मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स, मिलिए हमारे गार्डन के एक नए मेहमान से। ये है गुआवा की नई वैरायटी रेड डायमंड। ये आजकल काफ़ी डिमांड में है, काफ़ी अच्छी वैरायटी मानी जा रही है। ये आजकल थोड़ा सा बीमार हो गए हैं, नर्सरी से अभी पिछले पंद्रह दिन पहले ही आए हैं हमारे यहाँ पे। इस प्लांट पर powdery mildew का अटैक हुआ है। ये बीमारी छोटे से वाइट स्पॉट पाउडर जैसे स्पॉट्स की से शुरू होती है और देखते देखते एक दो दिन में पूरे प्लांट पे छा जाती है। ऐसा लगता है जैसे पूरे प्लांट पे बर्फबारी हुई हो। Powdery mildew एक fungal disease है। ये fungus के स्पोर्स से फैलती है। जैसे सीड से आपका प्लांट बनता है, वैसे ही fungus स्पोर्स से आपके fungus की डिजीज़ जो है फैलती है। ये सॉइल में या ऑर्गेनिक मैटर में आपके पड़े रहते हैं। जब कंडीशन इनके हिसाब से फेवरेबल होती है तो बड़ी तेज़ी से प्लांट पे अटैक करते हैं और देखते देखते दो से तीन दिन में पूरे प्लांट में फैल जाते हैं और प्लांट आपका एक तरह से सफ़ेद सा हो जाता है। Powdery mildew देखने में वैसे तो बहुत एक भयानक डिजीज़ लगती है, पूरा प्लांट एक तरह से लगता है पूरा प्लांट खराब हो गया, लेकिन ये जितनी देखने में भयानक है उसका इलाज उतना ही आसान है और इसकी organic treatment भी काफ़ी इफेक्टिव है। Powdery mildew की ट्रीटमेंट के लिए home garden में आप neem oil plus all in one plant tonic का यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप दूध यानी मिल्क का यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए बहुत से लोग Baking soda और विनेगर का भी यूज़ करते हैं। हमारे पास्ट एक्सपीरियंस के हिसाब से हमने देखा कि neem oil plus all in one plant tonic plus milk को अगर आप दोनों को मिला के यूज़ करते हैं अल्टरनेट डेज पे, तो इसका काफ़ी अच्छा इफेक्ट आता है और आपके प्लांट भी बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। Powdery mildew का अटैक अगर आपके एक प्लांट पे होता है तो जरूरी नहीं हो बाकी प्लांट पे फैल जाए। जैसे अभी आप एग्जाम्पल के लिए देखिए, अगर ये गोवा में है तो उसके बगल में अनार का प्लांट था, उसके बगल में टमाटर था, उस पर ये नहीं हुआ है क्योंकि इसका जो fungus है वो प्लांट स्पेसिफिक होता है। अगर मान लीजिए गुआवा के प्लांट पे जो fungus लगी है जिससे powdery mildew हुआ है, उसका अटैक आपके अनार के प्लांट पे या मैंगो के प्लांट पे यूजली नहीं होता है। आइए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप बड़े आसानी से अपने plants में powdery mildew को control कर सकते हैं, इसको ट्रीट कर सकते हैं। मेरा जो मेथड होगा वो आपका home garden के लिए ही सूटेबल होगा, क्योंकि कमर्शियल प्लांटेशन में जो बड़े फ्रूट ऑर्चर्ड्स हैं या जिनकी वेजिटेबल की बड़ी बड़ी फार्म हाउस वगैरह हैं, वो लोग तो शुरू से ही केमिकल स्प्रे करके इसको आने ही नहीं देते। बट हम लोग home garden में यूजली जो है ज़्यादा प्रिवेंटिव स्टेप्स नहीं लेते, उनके यहाँ पे समस्या आती है। तो आसान तरीका बताता हूँ कैसे अपने home garden में आप powdery mildew की ट्रीटमेंट कर सकते हैं। Powdery mildew की अपने home garden के plants की ट्रीटमेंट में जो पहला स्टेप आपको लेना है, इसमें जो हैवली इन्फेक्टेड लीव्स हैं उनको आपको टोटली हटा देना है, जिसमें आपको लगे कि पूरा पत्ता जो ऊपर से नीचे से पूरा फाइट हो गया है, पाउडर से उसमें अच्छे तरह से चिपका हुआ है, तो उसको फिर ट्रीट करके टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पत्ता ऑलरेडी वीक हो चुका होगा आपका, तो उसको हम लोग एक एक करके देख के हटा देंगे। हाँ, अगर आपका प्लांट बहुत छोटा है, बहुत वीक है, उस केस में फिर आप अगर सारे पत्ते हटाते हैं तो हो सकता है प्लांट को सर्वाइव करने की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाए, तो उस केस में फिर आपको अपना थोड़ा सा डिसीजन लेना पड़ेगा। आप मैक्सिमम जितने लीव्स हटा सकते हैं उतने लीव्स आप हटा दीजिए। कुछ लीव्स अगर आपको लगे कि थोड़ी सी कम इन्फेक्टेड है उनको आप छोड़ सकते हैं। इन इन्फेक्टेड लीव्स को सही तरीके से डिस्पोज करना बहुत ज़रूरी है। इनको एक पॉलीथीन बैग में अच्छे से बांध के आप उसको कहीं गार्डन से दूर मिट्टी के नीचे दबा दें या डिस्पोज करें।
Powdery mildew की home garden के plants की ट्रीटमेंट के लिए जो दूसरा स्टेप लेना आपको, वो है organic spray को तैयार करना। इसके लिए आप को चाहिए organic Neem oil 300 ppm का, प्लस इसमें एक अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको चाहिए होगा। उसके लिए हम लोग अपना ही जो all in one plant tonic है उसको यूज़ करेंगे। Powdery mildew की ट्रीटमेंट के लिए organic spray बनाना बहुत ही आसान है। 300 ppm वाला Neem oil है, उसको 2.5 ml लेना है और all in one plant tonic का 1 ml लेना है। कुछ बूंदे सोप के लिए नहीं है, तीनों को आपको एक लीटर पानी में अच्छे से मिला लेना है। 300 ppm का organic Neem oil आपके fungus के स्पोर्स को किल करता है धीरे धीरे, और जो all in one plant tonic है वो plant को स्ट्रेस से बाहर निकालता है, उनकी हेल्थ को, इम्यूनिटी को इम्प्रूव करता है। वीडियो के शुरू में मैंने कहा था कि जो ट्रीटमेंट है वो आपके plant को गलत असर नहीं करेगी और इनफैक्ट उनको अच्छा ही करेगी, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि जो आप Neem oil यूज़ करें वो केमिकल वाला ना हो, वो organic हो, 300 ppm तक का हो, और उसमें जो आप लिक्विड फर्टिलाइज़र डालें वो भी आपका organic होना चाहिए। जैसा कि किसी भी spray के बारे में आपको बताया जाता है कि या तो इसको आप छाया में रख के spray कीजिए, या फिर आप सुबह सूरज निकलने से एक दो घंटे पहले या शाम को सूरज ढलने के बाद ही आप इसको spray कीजिए। Plant को अच्छे से spray से आपको नहलाना है, पत्ते के ऊपर, पत्ते के नीचे, जहाँ पे अगर इसका डिपॉजिट ज़्यादा है वहाँ पे थोड़ी देर तक आपको spray करके उसको हटाने की कोशिश करनी है। और जो जहाँ पे जॉइंट्स वगैरह होते हैं लीफ का स्टेम के साथ में, उसके जो कोने वगैरह होते हैं उसमें भी अच्छी तरह से आपको spray करके, इनफैक्ट इसको इस तरह से spray करने की plant आपका पूरा नहला जाए और जो fungus के स्पोर्स हैं वो कहीं भी, भी आपके बचे हैं ना, सब पे अच्छी तरह से Neem oil का spray जो आपने बनाया organic, उसका अच्छे से उसके ऊपर छिड़काव हो जाए। तो ये था powdery mildew की ट्रीटमेंट का डे वन। मिल्क का spray हम लोग डे टू में करेंगे। Powdery mildew के control की ट्रीटमेंट का आज डे टू है। आप देखिए plant कितना खुश नज़र आ रहा है, हेल्दी नज़र आ रहा है। इसके लीफ के नीचे के साइड में भी जो स्पॉट्स थे वाइट, जो पाउडरी डिपॉजिट था, वो भी नहीं दिख रहा है बिल्कुल भी। तो आज डे टू में हम लोग इसकी मिल्क ट्रीटमेंट करेंगे, मिल्क का spray करेंगे। मिल्क spray बनाने के लिए जो मिल्क का इस्तेमाल करना है वो आप कोशिश करें कि काउ मिल्क हो और उसको उबालना नहीं, कच्चे मिल्क का ही आपको इस्तेमाल करना है। मिल्क कितना लेना है उसके लिए डिपेंड करेगा कि आपके plant में इन्फेक्शन कितना ज़्यादा है। अगर आपका हल्का फुल्का इन्फेक्शन है, कुछ ही स्पॉट्स दिख रहे हैं, तो 20% मिल्क और 80% वाटर, यानी कि 200 ग्राम मिल्क लेंगे तो एक लीटर, एक लीटर में आपको 800 ml पानी लेना होगा। और अगर इन्फेक्शन ज़्यादा है तो 50% यानी कि 500 ml तक मिल्क यूज़ कर सकते हैं। अगर इन्फेक्शन बहुत ही ज़्यादा है तो आप इवन प्लेन मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं spray करने के लिए। जब आप अपने plant में बाकी की spray करते हैं तो हम लोग एडवाइस करते हैं कि उसको plant को धूप में ना रखें या धूप में spray ना करें, बट उसके उलट जब मिल्क spray आप करते हैं तो मॉर्निंग आवर्स में इसको करें और spray करने के बाद को plant को आप धूप में रखें कि सुबह की जो धूप है उसको plant में लगे। इससे भी कहते हैं कि आपका जो powdery mildew की जो fungus है वो जल्दी से तेज़ी से मरती है।
तो ये थी आपकी powdery mildew की ऑर्गेनिक home garden में ट्रीटमेंट। पहले दिन आपको neem oil plus all in one का जो स्प्रे आपने बनाया उसको स्प्रे करना है, दूसरे दिन आपको मिल्क स्प्रे करना है। ये एक सेट ऑफ ट्रीटमेंट है, इसको आपको रिपीट करना है। वो क्यों? क्योंकि ये जो आपके स्पोर्स हैं अगर कहीं भी प्लांट में रह जाते हैं और आप ट्रीटमेंट पहले बंद कर देते कि प्लांट तो मेरा क्लीन दिख रहा है, तो क्या होगा कि स्पोर्स फिर दोबारा बाद में एक्टिव हो जाएंगे, फिर से आपको वो जो प्रॉब्लम है powdery mildew की आपके प्लांट में आ जाएगी। Powdery mildew की home garden में organic treatment का आज तीसरा दिन है और प्लांट देखिए कितना हेल्दी हो गया है आपका। जो कल तक जो छोटी छोटी लीव्स थी उनका भी साइज़ बढ़ रहा है, ऊपर के जो टॉप में लीव्स हैं वो भी बड़ी होती हुई दिख रही हैं। ये मतलब इनफैक्ट ऐसा टोटल लग रहा है कि डिजीज़ इसमें कभी हुई नहीं थी और प्लांट बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नज़र आ रहा है। लेकिन अभी हमने ट्रीटमेंट को रोकना नहीं है। जो सेट में जो हमारी फर्स्ट ट्रीटमेंट थी Neem oil की, उसको हम लोग आज दोबारा रिपीट करेंगे और नेक्स्ट डे फिर आपकी जो मिल्क वाली ट्रीटमेंट थी उसको भी दोबारा करेंगे। और जैसे मैंने आपको बताया था कि जब तक हम लोग सेटिस्फाई नहीं हो जाते हैं कि जरा भी ट्रेसेस नहीं बचे, आँख से तो खैर ये दिखते ही नहीं स्पोर्स, क्योंकि वो, वो माइक्रोस्कोपिक होते हैं, उनको जो है लेंस के अंदर में आपको देखना पड़ेगा। तो हमें कैसे पता चलेगा कि वो है कि नहीं है? जब आप दो तीन दिन वेट करेंगे बीच में और आपको दोबारा वो स्पॉट्स नहीं दिखेंगे तो फिर आपको कंफर्म होगा कि वो आपने उनको अच्छी तरह से एलिमिनेट कर दिया है, अब संभावना नहीं है fungus के दोबारा लगने की। तो मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स, ये था एक ऑर्गेनिक तरीका powdery mildew की ट्रीटमेंट का। आपको अगर हमारे बनाए हुए वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो के नीचे की साइड में आपको thanks का बटन है, उसको प्रेस करके आप हमें मॉनेटरी सपोर्ट दे सकते हैं। अगर आप वो नहीं करना चाहते तो कम से कम लाइक का बटन दबा के वीडियो को शेयर करके अपने फ्रेंड्स के बीच में और कमेंट्स में कुछ कमेंट्स लिख के आप हमें जो है सपोर्ट कर सकते हैं। इस तरह से आपका जो चैनल है लाइव रहेगा और आपके लिए आने वाले टाइम में नए नए वीडियो बनाता रहेगा। आपकी गार्डनिंग को बेहतर बनाने के लिए हमारी एक वेबशॉप है जहाँ पे आपको अच्छी क्वालिटी के वेजिटेबल सीड और अच्छी क्वालिटी के ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र आपको मिलेंगे, जिनको यूज़ करके आप अपने गार्डन में ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट, फ्लावर, वेजिटेबल का हार्वेस्ट ले सकते हैं। तो वहाँ पे जाके आप वेबसाइट को भी एक बार चेक कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। नमस्कार।